हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मोदी ने राफिल घोटाले में रचा इतिहास कॉंग्रिस ने राफिल घोटाले को देश में अब तक का सबसे बड़ा घोटाला करार दिया गुजरात कॉंग्रिस कमिटी के पूर्फ अध्यक्ष अरजुन मोडवाडिया ने मोदी सरकार पर आरोप लगाया है कि उन्होंने कॉंग्रिस की ओर से फ्रांस के साथ किये गए राफिल सौदे को निरस्त कर अपने स्तर पर नए सौदे में करोड़ू रुपे का घोटाला किया है साथ ही देश के साथ आर्थिक और सुरक्षात्मग घोटाले करके इतिहास रचाया है वे मंगलवार को जोदपुर प्रवास पर पत्रकारों से रूबरू होकर राफिल घोटाले का खुलासा कर रहे थे उन्होंने इस घोटाले को देश का अब तक का सबसे बड़ा घोटाला करार दिया है उन्होंने आरोप लगाया है कि जहां एक तरफ मोदी खुद को देश की सुरक्षा और संग्रक्षा का मुख्य चौकिदार बताते हैं वहीं वे इस प्रकरण में घोटाला करके अपनी वित्तिय सलाहकार और सहयोगी की रक्षा संसाधन निर्मान कंपनी के भागीदार बन गए हैं उन्होंने बताया कि कॉंग्रिस ने 2012 में जिस राफिल को 526 करोड में लडाकु जहास खरीदना तै किया था उसको 1670 करोड रुपे में खरीद का इकरार किया है उसका खुलासा ना तो वे संसद में कर रहे हैं और ना ही अपनी मन की बात कादिक्रम में एक तरफ प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और रक्षा मंत्री गोपनीता की शर्त की दुहाई देकर 36 रफेल लडाकू जहाजों की खरीद मूल्य संसत को बताने से इनकार कर रहे हैं वहीं भारत और फ्रांस के बीच इस सौदे को लेकर ऐसा कोई करार नहीं हो रहा है वहीं रिलायंस और राफिल कंपनी की ओर से इस सौदे का पूरा ब्योरा सारवजनिक किया जा रहा है उन्होंने आरोप लगाया कि राफिल के प्रकरन में मोदी ने Cabinet Committee on Security और Defense Procurement Procedure की भी धजिया इस घोटाले में उडाई गई उन्होंने सौदे के अनुसार सरकारी कंपनी हिंदुस्तान Aeronautics Limited से 36,000 करोर रुपे का ओफसेट कॉंट्राक्ट छीना और आननफानन में बनी Reliant Defense Offset कॉंट्राक्ट और एक लाग करोर रुपे का Life Cycle कॉंट्राक्ट दे दिया उन्होंने आरोप लगाया कि मोदी एक तरफ तो खुद को जनता के जानमाल की सुरक्षा करने वाला चौकिदार बताते हैं लेकिन उन्होंने जो बारा दिन पुरानी कंपनी को हजारो करोर का ठीका दिया है उससे जाहिर होता है कि मोदी भी इस कंपनी के भागिदारी है और अपने फुजी पसिदितों को पाइदा पहुंचाने के गड़बर जाले वादा ये जीता चरकता हुदार है हम पिश्पूरे मामले ने जो भारत सरकार की कंपनी थी हिंदुस्तान एरोटिक्स दुपिटेट और भारत के साथ विश्वास खाद करने की कपनी जोदपूर से जाकुग तीवी के रेपोर्ट